Hello everyone, welcome back to Shape Up Your Life. How to get up early in the morning part one के बाद काफ़ी व्यूअर्स ने सुबह जल्दी उठना शुरू किया और अपने दिन को ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाने में सक्सेसफुल भी रहे। लेकिन अभी भी कुछ लोगों की डिमांड थी कि मुझे इस पर एक और वीडियो बनानी चाहिए, क्योंकि पार्ट वन ने शायद उन पे उतना अच्छा काम नहीं किया। सो, कोई भी चीज़ आप पे काम तभी करती है जब खुद आप वो करना चाहें, क्योंकि जब तक हम खुद ना चाहें कोई किसी चीज़ के पार्ट वन टू थ्री जितने भी बना ले, कितना वर्क करेगा कुछ कह नहीं सकते। एनीवेज, मेरे लिए सुबह जल्दी उठना उतना ही ईजी है जितना पका पकाया खाना खाना। क्यों? क्योंकि मैं जानती हूँ कि सुबह जल्दी उठने की इस हैबिट ने किस तरह मेरी लाइफ को चेंज किया है। और ये बात और भी अच्छे से समझ में आ जाती है जब आपको लेट उठने के हार्म्स पता हों। पता क्या हों, रोज़ जीते हैं हम उन हार्म्स के साथ, अनप्रोडक्टिव से दिन के साथ, ढेर सारे स्ट्रेस के साथ, डेली पेंडिंग हो रहे काम और नेगेटिव इन्वायरमेंट के साथ। टेक्नोलॉजी ने हमारे फ़ोन्स को इतना स्मार्ट बना दिया है कि इन्हीं फ़ोन्स ने हमें कंट्रोल करना सीखा। हमारे ना चाहते हुए भी वो हमें लेट सोने और सुबह लेट उठने पे मजबूर करते हैं। अगर एक छोटा सा फ़ोन आपको कंट्रोल कर पा रहा है तो दुनिया में कोई भी चीज़ बहुत ही ईजीली आपको कंट्रोल कर सकती है। हमें एट आवर्स की स्लीप लेनी ही चाहिए। अगर आपको लगता है कि ये एक ही चीज़ हम सब पे काम करती है तो प्लीज़ रात को इतना पहले सो जाएं ताकि आपकी आठ घंटे की नींद पूरी हो सके। अदरवाइज़ फाइव टू सिक्स आवर्स की स्लीप भी हमारे लिए काफ़ी। बाकी नींद और भूख दो ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें जितना चाहे बढ़ाया जा सकता है। अपनी पूरी लाइफ में न जाने कितनी बार हम बड़े बड़े गोल्स को पूरा करने की बात करते हैं, लेकिन सुबह जल्दी उठने जैसे छोटे से काम से हम हार मान जाते हैं। मैं यहाँ उन लोगों की बात बिल्कुल नहीं करूँगी जो नाइट शिफ्ट्स लगाते हैं या उन मदर्स की जिनके बच्चे छोटे हैं, क्योंकि उनकी नींद की रिक्वायरमेंट हमारी नींद की रिक्वायरमेंट से टोटली डिफरेंट। बट जो लोग इस कैटेगरी में नहीं आते हैं उनके लिए यही एडवाइस है, लाइफ को एंजॉय करना है तो सुबह जल्दी उठने की हैबिट बनाएं। और सीरियसली ये बहुत ही ईजी है। रात को सुबह जल्दी उठने के लिए मन पक्का करके सोना और सुबह अलार्म बजते ही बंद करके दोबारा सो जाना, वो इसीलिए होता है क्योंकि सुबह जल्दी उठ के जो काम करने का आपने सोचा था वो आपके लिए कुछ खास इंटरेस्टिंग नहीं है, क्योंकि इंटरेस्टिंग चीज़ें सामने हों तो नींद किसे आती है। इसलिए पहले उस काम को इंटरेस्टिंग बनाइए जो सुबह सबसे पहले आप करना चाहते हैं। early morning एक्सरसाइज करना कितने लोगों का पैशन होता है? शायद बहुत ही कम, क्योंकि नींद ज़्यादा प्यारी होती है।
लेकिन एक सच ये भी है कि नींद ज़िंदगी से प्यारी कभी नहीं हो सकती और एक अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए अच्छी सेहत और अच्छी सेहत पाने के लिए सुबह की फ्रेश एयर और पॉजिटिव इन्वायरमेंट उतना ही ज़रूरी है जितना जीने के लिए सांस लेना। कुछ तो बात होगी सुबह के इस वक्त में, ऐसे ही तो जीनियस लोग इसे ब्रह्म मुहूर्त नहीं कहते, क्योंकि चार से पाँच बजे के बीच के इस टाइम में नेगेटिविटी ना के बराबर होती है और एनर्जी लेवल पीक पे। तो इस वक्त आप जो भी करते हैं उसके रिजल्ट्स अमेजिंग होते हैं। इस वक्त की गई मेडिटेशन आपकी लाइफ, आपकी पर्सनालिटी में क्या चेंज लाती है वो वर्ड्स में डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये एक ऐसा एक्सपीरियंस है जिसे करने के बाद आप लेट उठना भूल ही जाएंगे। सो ट्राई it. अगर फिर भी आपको बहुत मुश्किल लगता है तो आप इसे ऑल्टरनेट डेज़ पे ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि एक दिन सुबह पाँच बजे से पहले उठना और दूसरे दिन जो भी टाइम आप उठते हो। ऐसा कुछ ही दिन करने से आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा, कौन सा दिन ज़्यादा प्रोडक्टिव रहा और कौन से दिन आप ज़्यादा पॉजिटिव फील कर रहे थे। एवरीथिंग will be clear. और स्टार्टिंग में ऑल्टरनेट डेज़ पे की गई ये प्रैक्टिस आपको उतनी स्ट्रेसफुल भी नहीं लगेगी। दो चीज़ें जो सदगुरु जग्गी वासुदेव जी बताते हैं कि आपकी अलार्म क्लॉक की टोन इतनी सूदिंग होनी चाहिए जिसे सुनते ही खुद ब खुद उठने का मन करे, ना कि इतनी लाउड और इरिटेटिंग हो कि गुस्से में उसे बंद करके दोबारा सोने का मन करे। सेकेंडली, बॉडी को जगाने से पहले यानी खुद उठने से पहले अपने माइंड को जगाएं और उसके लिए उनका एक फॉर्मूला, अपने दोनों हैंड्स को रब करके अपने आईज़ पे रखें। इससे आपकी आईज़ और उसके अराउंड की सारी नर्व्स खुल जाती हैं और उसके बाद आप सो नहीं पाओगे। चलिए सब कुछ देख समझ के आपने जल्दी उठना शुरू भी किया, पर फिर भी अपने दिन को उतना प्रोडक्टिव बना नहीं पाए। उसका रीज़न होगा आपकी ज़ीरो प्लानिंग। एक दिन पहले आपके पास अपने हर छोटे बड़े काम की लिस्ट रेडी होनी चाहिए, ताकि सुबह उठने के बाद अपना एक भी मिनट वेस्ट किए बिना अपना हर काम टाइमली कंप्लीट करते हुए मी टाइम के लिए भी कुछ वक्त निकालें। सुबह जल्दी उठने के लिए बहुत सी चीज़ें आपको बताई जा सकती हैं, क्योंकि डिफरेंट लोगों ने डिफरेंट चीज़ों का इस्तेमाल करके इसे अपनी हैबिट बनाया, बट विदाउट इनर motivation कोई भी चीज़ वर्क नहीं करती। सो सबसे पहले खुद से डिसाइड करें कि आपको अपने हर दिन की शुरुआत तब करनी है जब सारी दुनिया उठ चुकी हो और यूनिवर्स में हर कोई अपनी नेगेटिव और स्ट्रेस भरी थॉट्स के सिग्नल भेज रहा हो, या उस वक्त जब आप सनराइज़ होते हुए देखें, ताकि उस प्योर और पॉजिटिव इन्वायरमेंट में फैली उस पॉजिटिव एनर्जी का फुल यूज़ कर सकें। चूज़ करने का मौका नेचर हमेशा हमें देती है और हमारी ही चॉइसेस हमारे रिजल्ट्स डिसाइड करती हैं। मैं एक हाउसवाइफ हूँ और सारी फैमिली और घर को मैनेज करने की ड्यूटी मेरी है। उसके बावजूद प्रायोरिटी मैं हमेशा खुद की फ़िज़िकल और मेंटल हेल्थ को देती हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ कि हर चीज़ को मैनेज करने के लिए मुझे ढेर सारी एनर्जी चाहिए।
इसीलिए सुबह के इस अमेजिंग टाइम में जितनी एनर्जी मैं ग्रास्प कर सकती हूँ उतना करती हूँ और मेरी फ़िटनेस मुझे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगती है, क्योंकि एक लेडी ही पूरी फैमिली की नींव है और नींव कमज़ोर हो तो क्या हो सकता है ये आप भी जानते हैं। और मैं लेट उठूँ फिर एक्सक्यूज़ बनाऊँ कि खुद का ख्याल रखने का वक्त नहीं मिलता, तो कौन सुनेगा मेरे ये बहाने जब मेरी हेल्थ ख़राब हो जाएगी। सो चांस ही क्यों लेना। दुनिया भर के काम पड़े हों बट अर्ली उठ के सबसे पहला टाइम मेरी सेहत के नाम एंड बाद में देखेंगे बाकी के काम। तो आपको सुबह जल्दी उठने में हेल्प करने वाली बहुत सी टेक्निक्स गूगल पे और ऐसी बहुत सी ऐप्स प्ले स्टोर पे मिल जाएंगी, बट आपको आपके सिवा कोई नहीं उठा सकता। कबीर जी का एक दोहा, मन के हारे हार है मन के जीते जीत, कहे कबीर हरि पाइए मन ही की प्रतीत। खुद के मन से ही हार जाने से बड़ी कोई हार नहीं होती। सो आप स्टूडेंट हैं, कोई वर्किंग पर्सन या कोई हाउसवाइफ, अपने टारगेट्स बनाएं और खुद के लिए खुद ही एक मोटिवेशन बन जाएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.